आज हम जो है कुछ इंपोर्टेंट जो अर्याना जी के टॉपिक हैं उसमें से पढ़ेंगे तो इसमें सबसे पहला जो टॉपिक रहेगा हमारा हमारे अर्याना की जी उनिवर्स्टीज हैं में पढ़ेंगे कि वासंसलर के बारे में वह कहां पर है कि याज बनी थी आजिए का नाम है तो शुरू करते हैं उम्हारी पहली जीनिवर्स्टी का नाम है कुरुशेत्र है दले जो कुरुशेत्र के इंदर ही नाम से पता चलुए आपको पुणिज उपन में स्थापना होई थी और वाइस सांसलर जो है इसके डॉक्टर के लाश संद्वर सर्मा कि उसके बाद चोदरी चरन सिंग खिर्शी उशिव दाले है कि 1970 में स्थापना वई थी और कहां है यह हिसार के अंदर वाइस चांसर का नाम क्या है के पी सिंग उसका एमडी यू यानि के महरशी द्यान इंविश्ट्री जो बच्चे जिन में पढ़े हैं उनको पता भी है फिर भी आपने ध्यान रखना है एक कोश्चन तुसर जाता ह है बहुत बारिंग में से एक नंबर पकात मिलेगा आपको रहतक में है यह बिजेंदर के पुनिया जो है वाइस चांसर का नाम है उसके बाद दीन बन दूस चोड़राम ग्यान एवं परहद्योगी की विश्चे विदाल ले यह मारा सुनिपत्र में मुर्थल के अंदर और वाइस चांसर का नाम है उसके बाद गुरु जंबेश्वर विज्चान एवं प्रद्योगी की विश्विदाल्या जो है यह उन्हीं सुपिचान में बनी थी हिचार के अंदर टंकेश वर कुमार इसंत के वाइस चांसर का नाम है और चोदरी देविलाल विश्विदाल्य है दूजर तीन में बना था सिर्शा में वाइस चांसर का नाम था विजय कुमार कायत बना था भरत फूल सिंग महिलावी श्विदाल्य दूजर चैने वराथा खानपूर कला में सोनिपत के अंदर में सोनिपत के अंडरा था यह भी यह ध्यान रखे सुनिपत में कि दो तीन हां और उसके बाद सिर्शा में एक है और एक हीया सिर्शा में बिवानी के अंदर भी एक ही ए ठीक है रोत्तक गर्वी एक है मेंदर गड़ गडर भी एक तो सब जादा पुछा जाया आपसे तो मुड़्तल के अंदर सब्सक्राइब नाम है वाइस चांसलर उसके बाद सब्सक्राइब नाम है किंद्री विश्यदाले में नाम है किंद्री विश्यदाले में इंद्रिगड में जंत पाली जंग है सब्सक्राइब नाम है किंद्रा गांदी विश्यदाले 2013 में रिवाडी में बनी वाइस चांसलर उसका नाम बदल दिया गया वह अभी नीचे लाइन लिखी गई है पहले दिखा रहा हूं आपको वाई एंसी ए कहां है आवाई एंसी फृदाबाद में इसका नाम है बदल दिया गया है जगदीश चंदर बसू विज्यान यम्परद्योगी की विश्यदाले यह फृदाबाद में है ठीक है आब इसका नाम जगदीश इस अंदर बसू भी आ सकता इस बात का द्यान रखें तो इनिश्टी थी हमारी कवर होगी है इसके इंदर उसके बाद नेक्ट जो है अर्याना की जन संख्या को बाद में देखेंगे अब एक बार देख लेते हैं अर्याना के मुख्यमंत्री के नाम उनके जन्मस्थान तो दस मुख्यमंत्री टोटल हैं ज्यादा नहीं है दस मिनिट भी नहीं लगेंगे आपकी याद करने में मुस्किल से पांस मिनिट का का में आपका रिवाइज कर लोगे देख क्वेशन आपका पक्का हो जाएगा ये क्वेशन हो चुका है दुसरा क्वेशन चल रहा भी तो पहले थे हमारे बगवत द्याल सर्मा उन्स उठारा में जनम वाथा चब्वी जनुवरी को और चीव उनीस चीनाट से शट तकी रहे एक साल लगभग जजर के मेरी गाउं से थे ये उसके अगले बनेर सरी राव ब्रेंदर सिंग बीस फरोवरी निसे किसको जनम वा था इनका नंगल पठानी गाउं में जिन्याइपर वातरेवाडी के अंदर पर शरी बंसीलाल कि उससे ग जुपता पांस नुम्बर नुश्टरा को जनम वाइन का चोथे मारे मुख्या मंत्री थे ये मान हेरु विवानी से थे और उसके बाद देविलाल जो हैं 25 सितंबर नुश्टा को जनम वाइन का चुटाड़ा गाउं से थे सिर्शा के अंदर आता है बजनलाल का जनम 6 एक् 35 को वाद चुटाड़ा गाउं में ही सिर्शा के अंदर आता है जो चुटाड़ा सिर्शा के अंदर आता है इसके बारे में कई बाते हैं तो ध्यान रखना है आपने उसकाल सरी हुकम सिंग 1925 में हुआ था डेट इनकी नहीं दे रखिये वाई डानी फोगाट में चर्की द करनाड में रह रही है इसके बाद कार्येकाल जो था अलग लग मुख्यमंत्रियों का किसका ज्यादा लंबा रहा है वो भी अभी साथ के साथ वहीं से कोश्चन आएगा एक कोश्चन पकाई इसमें भी आता है तो यह दोनों जानकारी एक साथ मिल जाएंगे आपको यहीं घृदी आपकर डाब हैं लियगाना के मुख्यमंत्री का का कर्येकल कितना रह इसमें आपको यह पता चल जाएगा सबसे लंबा करिये का रहा सबसे कम किसका रहार सबमठों मिर्दगार है बहुत कम टाइम रहा मारत से नभी तक उसके बाद इंचाता है अहला जो राष्ट्रपती साशन लगा अपने अरियाना के अंदर वो लगाता हुआ दिश्ट से 1968 तक 21 नुवंबर से 21 मही तक जो कि उस्ट मेर जो राष्ट्रपती थे वो जाकिर उशैन थे सब्सके पाइए अधि सब्सक्राइब जो कर्या काल रहा है वो 68 से 780 तक और इसके बाद चाहिद राव बिरेंदर शिंग का भी एसा ही है उसके बाद दूसरा राष्ट्र पर Tishaasya अर्याना में कुल तीन राष्ट्रपति शार्षन लगे हैं यह ध्यान रखने आपने पहला लगा था सब्सक्राइब तक यानि के अर्याना बढ़ने के तुरंत अगले साल में अगर आप दोबार आते हैं हम उपर चौदरी बनसीलाल का जो कर्येकाल राडशाट से प्छेतर तक रहा बनार्सीदास गुपता का प्छेतर से श्ते इंतर तक माना जाता है इनका वैसे तो और भी है लेकिन जानकरी देखी आगे और यह मिलेगी आपको पता चले क्यों बोला जाता है इसको चोदरी देविलाल उनुश्तेंतर से उनुश्यो अनासी तक एकिस जुन से थाईस जून के बीच में इसतैंटर से उनासी तक सुदरी बजनलाल का जो 39 सूट रिपण सी लाल का जो करियकाल है वह 58-1967 तक रहे सब से लंबे समय तक माना जाता है 1886 तक बजन लाल का बजन गाये गई सबसे ज़्यादा समय तक 1886 तक याद रखियो भई पैचान देवी लाल का जो है दुबारा करीकल फिर बता गया आपको 20 जून 1987 से 1 दिसम्बर 1989 तक ओम परकास टॉड़ा का जो है करीकाल है दिसम्बर 1989 से 22 में 1990 तक और सबसे ज्यादा बार बने हैं ओम परकास टॉड़ा यानि के पांस बार बने हैं ओम नाम सबसे ज्यादा लिया गया है ओम परकास टॉड़ा याद रहेगा आपको उसके बनार्शिदास गुपता दुबारा फिर आ गया दूसरी बार प्रकास टॉड़ा बारा जुलाई 1990 से 16 जुलाई 1990 से सबसे कम पांच समय पांस दिन तक रहा है ओम परकास टॉड़ा का उसके बाद उकम सिंग का जो कारिये काल रहा है 17 जुलाई 1990 से 22 मार्च निस ओ क्यान में तक कि उसके बाद ओम प्रकास टॉड़ा जो दुबारा फिर है इनका कारिये काल कि 23 मार्च निस ओ क्यानमा से पांच अप्रेल निस ओ क्यानमा तक और तीसरा राष्ट्रपती साजन फिर आगया क्यानमा से क्यानमा तक ही लगा 6 अप्रेल से 22 जुन तक और वेंक ट्रमन उस समय इनके राष्ट्रपती थे वही उसके बाद तुरी बजनलाल जो थे 23 जुन निस ओ क्यानमा से 10-906 तक बजनलाल का चीक है तो बजनलाल का पहले वे आच्वों कितनी बार बनान है बजनलाल एक दो कि दो बार आचुका है उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसके आ उचानवा तक नभा उसके बाद नहींन प्रकास लुटाला जो है है पट्रीस जून पुर्ण जिननेवा से च्यार मार्थ 2005 तक और बुबेंदर सिंग उड़ा कारे काल 2005 से 2014 तक लगा तार रही है वैसे सब से लम्बे समय तक ये दुनेवा बाते लग लगा तरफ से पूचिछ आए तो बुबेंदर सिंग उड़ा के बारे बताना है अपने जो कि तो जर 5 से 14 तक रहे हैं लगब कितने साल? 9 साल और साइद मनुरलाल खटर अभी तक चले हुए हैं ये भी 9 साल करी देंगे तो ये बराबरी आ जाएंगे उनके जो है वर्तमान के मुख्यमंतरी है तो ये था मारा मुख्यमंतरी के बारे में जानकारी इसको दो तीन बार देख लेंगे आप तो आपको पता चल जाएगा कौन कोर से कई कोश्चन निकलेंगे आपे सबसे कम समय 5 दिन के लिए यहां से कुश्चन बनता है सबसे दिक 5 बार जो अलग लग राष्ट पतिसासन लगें इससे लिए भी कुश्चन मनता है ठीक है तो यह तीन-च्यार पॉइंट यहां से में निकलें को बार बार पड़े द्यान से उसके वाद अगला टोपी करते हैं इसके अंदर अर्याना के जिले जो हैं कब बने ठीक है वो द्यान से देखिए इसमें भी हमारे कुछ कुश्चन बढ़ेंगे जो बहुत बार पुशे जाते हैं तो आये शुरू करते हम तो बिवानी पलसर की दादरी चार जार साथ सो ठेंटर वर किलोमेटर बिवानी मुख्याल है इनका और गठन जो हुआ था इनका 22 दिसंबर 1922 को हुआ थ देखिए जाता था और चैसे टाइम पर हिसार था जीन था और करनार था और महिंदर गड़ और क्या था यह रोतक और अमबाड़ा और गुरुग्राम यह याद रखना है आपने जो चैसेट में थे उस टाइम पर काउंट कर लो कितने हैं एक दो तीन चैर पांच छे साथ साथ जीले हैं जो चैसेट में बने थे इस बात का द्यान रखें आप बहुत बार यह कुशन पूशे जाता है उसके बाद बनते रहे आगे से आगे जीले ठीक है ना तो अलग जीलों का वरक किलोमेटर में एक शित्रफल किसका सबसे ज्यादा किसका जाना में अभी और 13 स्तंबर 2016 को बना था लेकिन ऐसे सिसको जो ना सोलो नुम्बर 2016 को चर्की दादरी को रियाना मतलब मानती है वो ठीक है विवानी में से चर्की दादरी नया जीला बन जाने से सिर्षा सब सिज्यादा किसे तरफला जीला हो गया है झाल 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 तो यहां पर देखिए अब सबसे ज्यादा क्षेतरफल के एरिये में अगर बात आती है तो कुण सा आता है शिर्षा आता है पहले कौन था बिवानी था क्योंकि बिवानी के साथ चर्की दादरी था लेकिन चर्की दादरी अलग हो गया है पहले पहले चार जार साथ सो ठेंटर था इनका तो अब चर्की दादरी का देख लो कितना है उससा घटने के बाद कितना रह जाएगा चीक ना वो कम हो गया वई तो इसके बाद जो है टोटल बाईस जिलें ये बात पता चल गी आपको और 66 में साथ जिले थे और उसके बाद जो है उसके बाद बनना सुरूए 66 के बाद चे के मेरे ख्याल से 66 के बाद साया थे तर की बने जो हैं शोनीपत बना बहाततर के अंदर की होई या दर रहना सोनीपत और विवानी पले सरकी दादर वी उसके बाद 2 और उसके बाद एतर के बाद मेरे खयाल से कुछ नहीं बना है उसके बाद आपका बना है नहीं बना है लुद亞 सब्सक्राइब करते हैं और यह द्यान रखना आपने उसके बाद नेक्ट जो है उनसी के बाद वही आ गया जो असी में नहीं है कोई नहीं दिखाई दे रहा है मुझे और क्याशी में भी नहीं है याय बैशी विदमें नहीं बना भयी तो के अंदर भी नंवना जाय देख लिटें एंक बार वैंत प्रवण जि्यों 870 मैं निन इसो नूसमें रिवाडी होगै उर पानिपत तनी से फॉमा इवाडी गोली बना यमिनान अगर वनब आट तने मनहें चियार होगै इन नाने जाने भाडी होगै शुब सबसे कम है यह द्यान अगना वर किलोमेटर एरिया जो है यह तो सबसे कम है इसका पंदर आगर वह दिन इन प्रहताई अन्हीं सोप इचाणंव में में ही चानवाक्य बास बना है इस लुक्र सांवाillenne algorithm I Am जा हूँ सबड़ ने ने न कर चैंवाइब सुनाओन है यह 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 ने हदो नहीं कर दो ना इस है। एक टर दर बढ़े अप्का जजर और पतियाबाद बने चुड़ा कि याद रखना संवाई उस्की में बणा है एक सथाड़ा में बना है नहीं बना कोई साथ भीक्ल्फ में अन्ठानु में我也 नहीं है और उसके बाद नहीं बनावाई यह हो गया आपके कितने जिले हैं काउंट कर लो एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा शोला कि सतरा ठारा उननिस बीस इकिस और बाइस वह बना चरकी दादरी एक और कोमन बात बता दो मैं आपको एक नुवंबर को स अबाड़ा एक नुवंबर को रिवाड़ी एक नुवंबर को रोत तक नुवंबर को और उसके बाद दीवनानगर एक नुवंबर को नारनोल एक नुवंबर को मैं इंदरगड के इंदर नानोल आता है बई करनाळ एक नुवंबर को एक नुवंबर को जीन एक नुवंबर को और इसार भी नूवंबर कितने होगे टोटल एक नूवंबर को काउंट कर लेना इनमें से प्रूरू जरूर आएगा 100 परसेंट ठीक है और आपको भी याद हो जाएगा पहचान हो जाएगी इसको ध्यान से देख लें तो यह होगा आपका एक दो तीन 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 जिले ऐसे हैं जो एक नूवंबर को बने हैं नूवंबर के महिने में सिप्ट ज्यादा बने हैं या तो नूवंबर में जनवरी में अगस्त में जुलाई में वैसे तो हैं सारे महीने लग बबब बब मौश्ट्री वहीन ले रखे हैं लेकिन नुमंबर में सबसे ज्यादा है तो और याना की जीलों के बारे में जान करें आपको च्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें सेर करदें अपने दोस्तों के साथ और बार बार रिवाइज करें ताकि आप में चलते हैं नेक्स्ट जान करें बाद में पढ़ेंगे अब कुछ वेश मुषा देख लेते हैं इसमें से क्वस्टों आया होएं बहुत बार एक्जाम के अंदर तो यह जो आप की कि अ पुर्सों की वेस्ट भुषा है वो लग बहुत नहीं है दो च्यार छे आठ और नो नो वेस्ट भुषा है वही दहां रखें इस बात का एक साफा होता है सैनिक फैसन वाली पगड़ी होती है इसका कुश्चन आया हुआ है कलम ने जो कुश्चन किये थे रहना जी के नहीं देखिए तो देख लें वहां जाके खंडवा पगड़ी को बोलते हैं पागड़ी मारवाड़ी डंकी पगड़ी होती है देखो खंडवा खंड़का कहा द्यागरेशनम पाग राजपुती रूप में बड़ी पगड़ी को लोई चादर उड़ने की वही उसके बाद खेश गरम कंबर उड़ने का उसके बाद दोहर हाथ से कत्रे विसूत की मजबूत गरम चादर कंबरी प्लाने लोगों द्वारा पहनी जाने वाली आस्तिनिया कमर तक अंगरखा कलीदार अथवा दरबारी डंका पहनावा तो बहुत सारे उसके बाद नेक्ट जो हम चलते ह अब बूशनों को वी कर लेते हैं अभी ठीक है अरयन राज्यों पहने जाने वालब अबूशन तो गले में पहने जाने जाने वाले बूशन जो है अशली हंशला पांच मिंट सारी लगनी हमने इसमें और बार बार पर अगे तो आपको याद रहेगा या अपने गर में कोई बड़े हुन से पूछ लियो और यानवी में लग बगलग सब इने पता है पावा जो पुराने बड़े बुड़े हैं ऐसे नया न तो पता नी पांदा है उसके ब पूल, कांटा, नथनी, लोंग, सिंगार, पटी, तागगा, बोरला, टिका, बाली, गजरा, बेस, कलफ, भुजनी, छाज, पुरली, वा कोका जैसे आदिया वो शुन परमुख हैं पाव में पहने जाने वाले भाई, पाव के शुन लोब, कडी, जांजन, चूडिया, अथे पर पयुजनी, जाने वाले भाई, छाज, टिका, बोरला, टागगा, बेस, सिरवाले भाई, फल, सिंगार, पटी, कलंफ, और पूरो शो के परमंप्री का बुषन भाई, गोफ्यों खठळा, गळे का होए है, मूर्की का अनों की होए है, पत्री-गढ़े में होए ह पहले पल्ले में बांगती है तो यह थे बहुत जरूरी है इसमें से क्वेश्चन जुरूर आता है चीकर ना दो मिनिट हमारी सारी लगनी इसको पढ़ने में कई बार पढ़ोगे तो आपको याद रहे जाएकुस तो आपको पता भी है बस जो और बाकी जान करें वो द्यान स पढ़ने है उसके बाद वाई नेक्स्ट जो है अगला टोपिक देखते हैं इसके इंदर अब एक अर्याना के जो है प्रसीद साइट तकार के बारें पढ़ लेते हम क्योंकि यहां से भी कुश्चन आया कर एक हंड़िड प्रसेंट आया कर है उससे पहले एक बार परसीद स इसके स्फच्रेश्क अधियर जो है क्षाम्च जो आर्याणा के कौन से हैं सांगिया के नाम तक सुने मंगे पहले बहुत सांग हुआ कर दे तो जो जो है शुरू करते है कि सुमplit x evolved पूछे गए पूछे गए पूछे गए हैं उसका दमांगे राम भी बहुत जाने माने सांगी होए है दुशंत सकुंतला नवरतन दुरो बगत किर्शन जनम इनके प्रमुक सांग है यह जो ड्यान राखियो दुबारा पर लिए एक बार उसका दनपत सिंग दनपत सिंग थे बाई जैननी चोरिन ने सांग करया पुर्ण अलिबक्स खांवाई अलवर का सिफ्त नामा नलका छडाव राजा नलका बगदाव फिसाना पदमावत अजाव अजाईव माराजा सिव दान सिंग का बार मासा क्रिशन लीला निहाल बे चंद्रावल वै कुब कावली यह सांग रहें के इचंद्रावल का ता कोस्टन वैस से भी कई है चंद्रावल फेमस फिल्म रही अरियाने की उसके बाद एहमत बक्स था वाई कंसिलिया करी रामायन सोरी से उप्रला चुटिया वाई सम्रूप चंद जो था सम्रूप तो मने पहली बार सुने हां बाक्की पीसे लिए सुन भी रखे बंशी लाल तो पर गे था अरियाना के इंदर देख लोग ये अलिवक्स खां और एम अधबक्स दोन आम द्यानार को देपजल होजे दोन उन सेम सोचलो एम अधबक्स न किया था कंसली ले रामायन चंद्रकिरन नवल दे सोरट चुहान जैमल पत्ताव गूगा बाज्य बगत भाई ये वी बोद इन जरी संद्र सोरट संद्र च्रनदेव उतानपाद उतानपाद भी फेमस होया है उसके बाद पंडित संकरलाल पदमेनी बूरा बादल मूर्द वजव परलाद गोवर्दन सारस्वत भाई दुल्ले महाबारत जस्वन सिंग्व कृष्न लीला कृष्न गोष्वामी भाई दि नाम थे उन्हें जो जो सांग करें हैं जैनी चोर का बहुत नाम आ गया है उतानपाद का भी कई बार नाम है इरान जाका भी आया है नाम भई ठीक है यह पड़ लियो वार पड़ने पड़ाएंगे तब काम चलेगा उसके बाद नेक्स्ट है वाई हम पड़ाएंगे अब क परिया निस्तल पर लेवाई अर्याना के प्रोड़ी जानकारीर के बारे में कोशन जरूर पुछा जावा है तो शुरू करते हैं वैसे कोशन हम सारे आली है फिर भी हम पड़ने को एक बार और रिवीजन होजेगा अर्याना के प्रटिन स्तल सुल्तानपुर पक्सी विहार फरुक नगर गुड़गां फरुक नगर विश्तित है वाई और इसके अंदर पीटर जक्षन नामक पक्सी प्रीम वेक्ति ने की थी यानिकि इस वेक्तिन इसकी खोज की थी वही और यहां अक्तुबर से फरुरु के बीच में ऐस संक्या परवासी वक्षी आओ जो दूसर पास उसके बाद स्काइलार कॉंप्लेक्सी पानिपत में जीट रोड पेस्ति था बिल्कुल में देख्या भी हो जो पानिपत जा रही है दमदमा जील सो नाम है वाई यानिके यह द्यान रखियो यह गुरु गुराम में है सो नासी आट किलोमेटर के दूरी पर है मसली सिकार के लिए परसीद एए करण जीलिया आयसीस बोल देते हैं वह इसको करनाल के अंदर जिट रोड पर है अब बाड़ा की और आठ किलमेटर दूर गुरु गिमनाने करके दूर लग बग चपन कैनाल बूमी पर जो है परदान किया गया यहां पे जेंग है दी गई है उसके बाद वही यह आगया मारा पैरा कीट पिपड़ी के अंदर है पिपड़ी कुर्षेत्र के अंदर आवा भाई मेंजी टूर पर है यह उसके बाद अगला है समा गुरु गुराम में वह यह भी अर्याना दज्जे गुरु गाउं जीले में इस्तित एक प्रिटनिस ताला जो क्या दुनिक्षिदाव से प्रिदाबाद में वही तो मर राजानंग पाल दवितिय द्वार निमान करवा गया था यह बहुत बार पेपरों में आया बहुत बार आया वाई तो इसलिए द्यान से पड़के जाएं दिल इसे लगव 20 किलोमेटर दूरी पर है यह सुर्य जैसा है इसका कार और मयुर जी मयुर जील भी है एक्टस गार्डन वाई पंचकुला में है रोज गार्डन चंडिगर में है इस अब से बड़े कैक्टस गार्डन का निमान पंचकुला में किया गया जिसमें लगव 3500 विलक्षण पसुपक्षी पल जाते सुरक्षित हैं जो लग बगाया बोच्चुकी ह इनुमान लो उसके डबचिक फ्रिदाबाद में वही दिल्ली आगरा राष्ट्री राजमारक पस्तित है ये उसके बाद अरावडी का गोल्फ मेदान फ्रिदाबाद में है और अमेरिका के स्टीफन गोल्फ मेदान की तरह बना गया है ये नो हाल गोल्फ से बढ़ाकर ठा हाल गोल्फ कर दिया गया इसका अकार उसके बाद किंग फीशर अंबाड़ा में वही दिल्ली अंबाड़ा राष्टि राजमारक पस्तित है और सिस उचाना के अंदर है वही उचाना जीन में है उचाना नमक्स्तान परिशाद उनिवन जिन पारक किस्ता आपना की गई है उसके तीलियारो तक में है यह एपिटिन स्तल्रों तक में लगई सो त्यी सेकड में फैला वा तीलियार उसके बाद यादवेंदर उध्यान वाई यह बीच कहां है पिंजोर के अंदर यानि कि पंशकुला के अंदर आता है चंडिकट डिसीमला राजमारक पर अंबाड़ा वायमना नगर में है अथनी कुंड क्लेशर कोंप्लेक्स तीन जेंग है यह वहाँ पर और इनके आपसी दूरी पांस किलोमेटर से दिख है तो यह था हमारा जेंग है थी जो नेक्स्ट जो अगर हमारा टोपिक रहेगा झाल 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 तो ये राश्ट्र दान सुल्टान पुर राश्ट्र दान गुरुग्राम के अंदर है एक पंट ती तराश्ट्र किलोमेटर फैला हुआ है और उन्हीं इसको ये राश्ट्र पारक बना गया था परवासी पक्सियों के लिए परसीद झाल झाल झाल